hello Friends, कैसे हो आप सब। आज हम बनाएंगे दाल और चावल के ढोकले। खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं और एकदम सॉफ्ट और स्पंजी बनते हैं। ढोकले बहुत अलग-अलग तरीके से बनाए जाते हैं। आज हम दाल और चावल के ढोकले बनाएंगे। आप घर पे कौन से ढोकले बनाते हो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो आइए अब हम ढोकला बनाना स्टार्ट करते हैं। एक कटोरी चावल ले लेंगे और आधी कटोरी चना दाल ले लेंगे। ये इसका नाप है। अगर आप दो कटोरी चावल ले रहे हो तो आपको एक कटोरी चना दाल लेनी है। तो दाल और चावल को हम एक भगोनी में ले लेंगे, दोनों को मिक्स कर लेंगे और दाल और चावल को हम अच्छे से धो लेंगे। तो तीन चार बार पानी से अच्छे से धो लेने हैं। दाल और चावल हमने धो लिए है। अभी हम इसको भिगो के रखेंगे। तो इसके अंदर हम दो ग्लास पानी डाल देंगे और पाँच से छः घंटे के लिए हम भिगोने के लिए रख देंगे। छः घंटे बाद दाल और चावल अच्छे से भीग गए हैं। अभी हम इसको पीस लेंगे। तो हम एक मिक्सर जार में सारे दाल चावल ले लेंगे। सारे दाल और चावल हमने मिक्सर जार में ले लिए हैं। अभी हम इसके अंदर दही डाल देंगे। तो दो चम्मच दही डाल देंगे। थोड़ा सा इसके अंदर हम पानी डाल देंगे और इसको हम पीस लेंगे। तो ज़्यादा फाइन पेस्ट नहीं करेंगे, हल्का हम दरदरा रख के पीस लेंगे। तो दाल और चावल हमने पीस लिए हैं। एक भगोनी में बैटर निकाल लेंगे। अभी हम इसको फर्मेट होने के लिए रखेंगे। तो आठ से दस घंटे के लिए फर्मेट होने के लिए रख देंगे या फिर हम इसको ओवरनाइट फर्मेट होने के लिए रख देंगे। तो आठ से दस घंटे बाद बैटर हम चेक कर लेंगे फर्मेट हुआ है कि नहीं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो बैटर बहुत ही अच्छे से फर्मेट हो गया है। अभी हम इसके अंदर बाकी के मसाले डालेंगे और ढोकला बनाएंगे। तो स्वाद अनुसार नमक, एक टीस्पून हल्दी पाउडर और दो तीन लहसुन की कली, दो तीन हरी मिर्च और एक अदरक का टुकड़ा इसको हम क्रश कर लेंगे। तो सबसे पहले हम नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार, एक टीस्पून हल्दी पाउडर और हरी मिर्च, अदरक और लहसुन की हमने पेस्ट बना ली है वो भी हम डाल देंगे। मिक्स कर लेंगे। गुजरात में इस ढोकले को khatta Dhokla भी बोला जाता है। बैटर हमारा गाढ़ा है तो हम पानी डालेंगे। तो ज़रूरत के हिसाब से हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे, एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे।
थोड़ा सा और पानी डाला है। टोटल यहाँ पर मैंने आधा ग्लास पानी डाला है बैटर में। तो बैटर हमारा रेडी है, आप देख सकते हो ऐसे कंसिस्टेंसी रखनी है बैटर की। बैटर रेडी है। अभी हम जिस प्लेट में हमको ढोकला बनाना है वो प्लेट को हम ग्रीस कर लेंगे तेल से और स्टीमर में पानी भी गर्म करने के लिए रख देंगे गैस पर। बैटर में हम सोडा डाल देंगे। तो हाफ टी स्पून जितना सोडा डालना है, ज़्यादा सोडा नहीं डालना है। आधी छोटी चम्मच सोडा डाल देंगे। मिक्स कर लेंगे अच्छे से। मिक्स हो गया है। ग्रीस करी हुई प्लेट में हम बैटर निकाल लेंगे, टैप कर लेंगे और स्टीम करने के लिए रख देंगे। तो स्टीमर में इस तरीके से हम प्लेट रख देंगे। गैस की फुल आंच रखेंगे और 15 से 20 मिनट के लिए हम स्टीम कर लेंगे। 15 मिनट बाद हम चेक कर लेंगे। तो 15 मिनट हो गए, हम ढोकला चेक कर लेंगे। तो बीच में हम चाकू डाल के इस तरीके से ढोकला चेक कर लेंगे। चाकू एकदम साफ आ रहा है। तो ढोकला हमारे बन के रेडी है। हम गैस बंद कर देंगे और प्लेट बाहर निकाल लेंगे। प्लेट हमने बाहर निकाल ली है। अभी हम कट कर लेंगे। तो ढोकला हमने कट कर लिए हैं। अभी मैं आपको एक निकाल के दिखा रही हूँ। ढोकला बहुत ही अच्छे बने हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो बहुत ही सॉफ्ट एंड स्पंजी दिख रहे ढोकले और बहुत ही अच्छी जाली पड़ी है। खाने में भी ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। गुजरात में इसको कच्चे तेल के साथ इस तरीके से भी सर्व किया जाता है और तड़का लगा के भी सर्व किया जाता है। तो अभी हम तड़का लगाने के लिए एक पैन गरम करने के लिए रख देंगे। उसमें दो टेबलस्पून तेल डाल देंगे। तेल गरम हो गया है तो एक चम्मच हम राई डाल देंगे। तिल डाल देंगे आधी छोटी चम्मच। राई और तिल को क्रैकल होने देंगे। आधी छोटी चम्मच हींग डाल देंगे। आठ से दस करी पत्ता डाल देंगे। दो तीन हरी मिर्च डाल देंगे लंबी काट कर। अभी हम इसके अंदर ढोकला डालेंगे जो हमने कट करके रखे हैं। ढोकले में इसके ऊपर तड़का नहीं लगाना है, हमको इस तरीके से कढ़ाई में डालने हैं ढोकले को। ये ढोकले को हम इसी तरीके से तड़का लगाते हैं। ज़्यादातर दूसरे ढोकले में हम ऊपर से तड़का लगाते हैं। इस ढोकले में हम इस तरीके से कढ़ाई में डाल के तड़का लगाएंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो अच्छे से मिक्स हो गए हैं ढोकले। अभी हम इसके अंदर धनिया डाल देंगे, बारीक काट के फ्रेश धनिया डाल देंगे। ढोकला हमारा बनके रेडी है। बहुत ही अच्छे ढोकला दिख रहे हैं फ्रेंड्स, आप देख सकते हो। गैस बंद कर देंगे। तो ढोकला हम सर्विंग के लिए एक प्लेट में निकाल लेंगे। बहुत ही अच्छे ढोकला बने हैं। तो ये प्लेट में हमने सर्विंग के लिए निकाल लिए हैं ढोकला। हम इसको चटनी के साथ सर्व करेंगे या फिर हम इसको सॉस के साथ भी सर्व कर सकते हैं। आप ये घर पे ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि आपके ढोकले कैसे बने। Thank you for watching. Keep cooking.